हेई कैसे आप सब अपने बगीचे में कमल उगाना आपको सोच कर थोड़ा टफ लगेगा लेकिन लोटस ग्रो करना उत्तर टफ है नहीं इस वीडियो में मैं आपको लोटस को ग्रो करने के जिए दो तरीके हैं बीजों से और ट्यूबर से वो दोनों ही बताऊंगी साथ ही प यह कमल का बीज है और अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो देखेंगे कि एक साइट थोड़ा नुकीला सा निकलावा रहता और एक साइट फ्लैट सरफेस होता है जो थोड़ा पॉइंटेड निकलावा सा पार्ट है उसे ही हम घसेंगे घसने के लिए आप कोई भी सिम इसे स्कैरिफिकेशन कहते हैं यह हार्ट सीट को ब्रेक करने के लिए करा जाता है दो बीजों को अच्छा से स्कैरिफाइग कर लिया है मैंने और अब बस इन्हें पानी में डालना है बड़े आराम से सीट जर्मिनेट हो जाते हैं बस आप हर रोज एक बार पानी बदल दी ऊसे किसी भी तरह का फंगल इंफाक्षन नहीं होगा बीजों को पानी में रखे हुए तीन दीन हो गया है और आप देख पार होंगे जर्मिनेशन स्टाट हो गया है अब दोनों ही बीज जर्मिनेट हो गए हैं जर्मिनेशन में जो टाइम लगता वो आपकी तरफ के टेमप्रेचर पर डिपेंट करते हैं गर्मियों में बीज जल्दी जर्मिनेट हो जाते हैं जब कि थंडी के मौसम में बीज लेट से जर्मिनेट होता है इसलिए गर्मियों का मौसम कमल को ग्रो करने के लिए सबसे अच्छा होता ये वाला बीज अब गमले में लगाने के लिए बिलकुल तयार है इन उगे उपे बीजों को गमलों में कैसे लगाना है इस पे मैंने डीटेल वीडियो कर रहा है अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देख लिजएगा मैं उस वीडियो का लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में डाल दूँगी चले इस वीडियो में आगे अब हम ट्यूबर लगाने का पुरा प्रोसेस देख लेते हैं दोस्तों बीद से या ट्यूबर से जिससे भी आप पौदे को ग्रो करें आप उसके गमले के लिए अपने गार्डन का सबसे ज़्यादा धूप मिलने वाला लोकेशन सेलेक्ट करिएगा मैंने 16 इंचे चोड़ाई और 14 इंचे गहराई वाला गमला लिया है लोटस ट्यूबर को ग्रो करने के लिए यह सफिसेंट है इससे छोटा मत लीजेगा इससे बड़ा आप ले सकते हैं गमले का ड्रेनेज होल मैंने इपॉक्सी कमपाउंड से बंद कर लिया था और सबसे पहले इस गमले में हम फ़र्टिलाइजर डालेंगे कोई भी बैलेंस्ट एनपीके आप यूज कर सकते हैं मैं जो यहां पर यूज कर रही हूँ वो नाइंटिन नाइंटिन वाला है ट्य अगला लेयर हमें बनाना है वर्मी कमपोस्ट का या कोई भी कमपोस्ट आप यूज कर सकते हैं लगबग आधा किलो हमा भी डाल देंगे अगला लेयर हमें डालना है गली वी मिट्टी और इट के टुकड़े का इस मिट्टी में ही मैंने इट का टुकड़ा मिला दिया था और गली वी मिट्टी कहने का मतलब है कि पानी में डेर से दो सप्ता के लिए फुलाई वी मिट्टी मिट्टी को लेवल करने के बाद उसमें हम त्यूबर लगा देंगे त्यूबर आप चाहे तो आज पास के लोटस पॉण्ट से कलक्ट कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास प्रीव्यस लोटस प्लांट है तो उससे त्यूबर निकाल सकते हैं मैं जब आपको flowering दिखाऊंगी ना तभी lotus tuber collect करना भी बताऊंगी मिट्टी में tuber को थोड़ा प्रेस कर दीजे जिससे वो completely मिट्टी के contact में आ जाए tuber से अगर कुछ पत्या निकर रही है तो उन्हें पकड़ के रखेगा जिससे कि वो मिट्टी में दब ना जाए और लीजे tuber लग गया फ्रेंट्स बीजो को लगाते वक बस आपको उगे हुए बीजो को इस tuber से replace कर देना है और हाँ वो जो chemical fertilizer वाला पहला step था ना वो skip करना है इस गमले में हम पानी भर देंगे और जैसा मैंने आपको बताया lotus pond आप हमेशा ही तेज धूप बाली जगह पे रखे जिससे पौदे की growth अच्छी होगी अभी डेर महीने तक हमें इसमें कोई भी fertilizer add नहीं करना है हुए पौदे की पहली पत्ती आ गई कि ता क्यूट दिख रहा ना और पानी ना कमल के pond में हमेशा रिफील करते रही है क्योंकि एक तो पौदा यूज करता है दूसरा evaporation loss से पानी हमेशा कम होता जाता है सेवन्थ अप्रिल को मैंने ट्यूबर लगाया था और आज है 30 अप्रिल अब देख सकते हैं aerial leaf आ गया है ट्यूबर से lotus plant काफी जल्दी और काफी अच्छ से ग्रो हो जाता है और सेम सीजन में फ्लावर मिलने के chances भी काफी जादा होते यह रहा पांच में का अपडेट लगवग एक महीने हो गया है दो aerial leaves आ गए पौदा काफी अच्छ से ग्रो हो रहा यह रहा 23 जुलाई का अपडेट राइट साइड वाला बीज से उगावा पौदा है जो मैंने साथ माई को लगाया था और लेफ्ट साइड वाला ट्यूबर से लगावा पौदा है जो कि मैंने सेवन्थ एप्रिल को लगाय हुआ है ट्यूबर या बीज से लगाने के डेर महीने तक कोई भी फर्टिलाइजर डालने की ज़रूरत नहीं है और उसके बाद जो फर्टिलाइजर आपको हर महीने एक वार यूज करना है चलिए मैं आपको वह बता दू और साथी जो कुछ जिरूरी केर टिप्स हैं वह कमल को गमलों में लगाते हैं तो जो सबसे बेस्ट फर्टिलाइजर ओप्शन हमारे पास हैं वह स्लो रिलीज फर्टिलाइजर चाहे तो आप ग्रैनियोल ले लीजे या फिर स्टिक या फिर टाबलेट्स जो मैं फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं यह स्लो रिलीज फर्ट के अंदर जाने चाहिए यह फर्टिलाइजर आपको सीड या ट्यूबट जिससे भी लगाएं वो लगाने के डेर महीने बाद से हर महीने एक बार डालना है फ्रेंट अगर आप मुझसे इसका आप्शन पूछेंगे तो मैं कहूंगी कि अगर आप गमले में लगा रहे हैं तो मैंने एक महीने के लिए यूज किया है ना वन हैंडफुल उसका एक चथाई बस डालेगा और अगर आप सिर्फ और ग्यानिक फर्टिलाइजर जासे की कॉम्पोस्ट या वर्मी कम्पोस्ट यूज करना चाहते हैं तो उस केस में आप बड़ा गमला लीजे कम से कम दो बड़े गले पत्ते हैं आप उन्हें कॉंस्टेंटली हटाते रहिए दूसरा जो सूखे पत्ते बाहर हैं उन्हें हटा दीजे और चेक करते रहिए पौधे पर कोई इंसेक्ट या कुछ तो नहीं है वैसे लोटस काफी हार्डी प्लांट होता है आपको जल्दी कोई भी फ बागी उसकी भी कोई ज़रुरत नहीं पड़ती है गमलों की साफ सफाई में और ज़रूरी चीज है ग्रीन अल्गी को हटाते रहना कभी-कभी लोटस पॉंड में ग्रीन अल्गी ग्रो होने लगते हैं तो आप उन्हें किसी स्टिक की मदद से आसानी से हटा सकते कभी-कभ जैसे कि मेरे सीड वाले लोटस पॉंड में एक वार वस मैंने हटाया उसके बाद वो नहीं ग्रो हुए लेकिन ट्यूबर वाले में बार-बार ग्रो हो जा रहा है तो मैं हर 10-15 दीन में इस्टिक की मदद से जो भी ग्रोथ होती है ग्रीन अल्गी की उन्हें हटा देती हू ग्रीन अल्गी हटाने के बाद इस ट्यूबर वाले लोटस पॉंड में भी मैं वन हैंडफूल फर्टिलाइजर ग्रैनुल डाल दे रही फर्टिलाइजर और साफ सफाई के बाद जो फाइनल केर टिप है वो यह है कि आप हमेशा ही लोटस पॉंड के पानी को रिफील करते रही है कभी भी से सूखने मत दीजे यह रहा अपडेट 15 ऑगस्त का फर्स्ट फ्लावरिंग वर्ट दिख चुका है होफुली सीजन हमें बहुत सारे फ्लावर्स मिलेंगे कमल में अगस से लेकर के ऑक्टूबर के मिडविक तक फ्लावर्स आते हैं उसके बाद पॉदा थो यह रहा साप्टेंबर का अफदेट फ्लावर खेले हुए हैं एक बड़ा सा फ्लावरिंग बर्ट भी है कुछ नए फ्लावरिंग बर्ट भी आ रहे हैं अब सीजन एंडी होने वाला आप देख पा रहेंगे पत्तियां थोड़ी कम होई है और जादो तर अब एरियल लीव सी बचे हैं चलिए अब मैं आपको बता दूं कि आपको ट्यूवर कैसे कलक्ट करना है किसी भी प्रीवियस प्लांट से चाहे वह आपके गमले में हो या फिर आपके असपास के लोटस पॉंड में आपको यह नोट दिख रहा हैं देगे यहां से रूट्स भी निकले हुए और इसी नोट से पतियां आई है साथी एक फ्लावरिंग बर्ड भी आया हुआ है इसी नोट को आपको प्रापागेशन के लिए यूज करना है नोट के दोनों तरफ चार चार इंचे छोड़कर आप काट लीजे और उस नोट को जैसे मैंने आपको ग्रो करना बताया गमले बनते हैं और इनने कलक्ट करके हम ग्रो कर सते हैं जैसे मैं आपको बताया दोस्तों इस गमले में उगा हुआ ये ब्यूटिफुल सा फ्लावर एक कली और आने वाली जो भी कलिया है वो मुझे इती खुशी दे दिये मैंने बहुत सोचा था लोटस प्लांट को अपने गार ख्याल रख्येगा अपना ख्याल रख्येगा मदर नीचर का बाइफ्रेंट्स टेक्यो हापी गार्टनी ग्रीन अर्थ हाली अर्थ हापी अर्थ प्रकेजिस गार्डन साइन ओफ